हेलो बच्चों, मैं Rajeev sir arms career के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का स्वागत करता हूं। I hope सभी लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए आज हम Periodic Classification Of Elements का लेक्चर नंबर 4 लेके आए हुए हैं। तो इसको पढ़ना है और याद करना है क्योंकि ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जिनका पढ़ाई नहीं हो पा रहा होगा, तो उनको घबराने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मौसम ही ऐसा है जिसमें पढ़ाई लिखाई का फ्लो उतना नहीं बन पाता है। तो डिमोटिवेट नहीं होना है और याद रखना है, जब जागे तभी सवेरा। तो अभी से पढ़ाई स्टार्ट करो, पहले जो हो गया भूल जाओ, क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कितना पढ़े कितना नहीं पढ़े, अभी सवेरा है, आज से पढ़ाई स्टार्ट करना है। तो आज से पढ़ाई स्टार्ट करो और कहीं भी कुछ भी दिक्कत आए तो यहाँ पे जुड़ के क्या कर सकते हो, अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हो, कहीं भी कुछ डाउट तुम्हारा नहीं रहेगा। तो जल्दी जल्दी जुड़ो और आगे हम लोग क्या करते हैं, अपने लेक्चर को शुरू करते हैं। तो आज के लेक्चर का जो मेन पॉइंट होने वाला है वह है कैरेक्टर ऑफ पीरियड। हम लोगों ने पीरियोडिक टेबल में देखा था कि पीरियोडिक टेबल दो पार्ट में बटा हुआ है। जो ऊपर से नीचे जो मतलब कॉलम आता है उसको हम बोलते हैं ग्रुप, और जो लेफ्ट टू राइट जाता है कॉलम उसको हम क्या बोलते हैं, पीरियड। तो ग्रुप होता है 18 और पीरियड होता है 7। तो इसी 7 पीरियड के बारे में हमको पढ़ना है। अब 7 पीरियड को एक एक पीरियड का डिटेल हम लोग को करना थोड़ा सा अभी पॉसिबल नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे, किसी एक पीरियड को निकालेंगे और उसी के बारे में डिटेल स्टडी करेंगे। अब बात आता है कि वो कौन सा पीरियड खुशनसीब होगा जिसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो ये पीरियड नंबर 3 है। क्यों सर पीरियड नंबर 3 क्यों लिए, सेकेंड ले लेते, फोर्थ ले लेते। तो देखो स्टार्टिंग में ही हम बताए थे कि हमको सिर्फ 1 टू 20 एलिमेंट के बारे में ही पढ़ना है। और ये जो पीरियड थर्ड है इसमें मोस्टली 11 टू 18 आता है, यानी एटॉमिक नंबर 11 से लेके 18 तक तुम्हारा इसमें कवर हो जाता है। और ये एक ऐसे एलिमेंट है जिनके बारे में बार-बार बोर्ड में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से ये पीरियड बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो जल्दी से बताओ इस पीरियड में कितने एलिमेंट होते हैं। याद करने का तरीका सिखाते हैं क्या, 2 8 8 18 18 32 32, ये नंबरिंग था एलिमेंट का अकॉर्डिंग टू पीरियड। तो फर्स्ट में 2, सेकेंड में 8, थर्ड में 8, यानी थर्ड पीरियड में 8 एलिमेंट हमारे होंगे। वो कौन-कौन होंगे, वो सोडियम से स्टार्ट होके तुम्हारा आर्गन तक जाएगा। तो चलो जल्दी से बनाते हैं, हम यहाँ पे लिखते हैं अपना जो है सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, तो कुछ छोटा लिखते हैं, सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्युमिनियम है, सिलिकॉन है, फॉस्फोरस है, सल्फर है, क्लोरीन और आर्गन है। ये हमारा क्या है, थर्ड पीरियड के कुछ एलिमेंट है। इन्हीं के बारे में हम लोग को पढ़ना है और ध्यान से पढ़ना है कि इन्हीं से क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब क्या-क्या कैरेक्टर पढ़ना है उसको हम लोग देखते हैं और फिर एक के बाद एक पढ़ेंगे। सबसे पहले हमको देखना है कि इन एलिमेंट का वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होगा। तो सबसे पहले वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बारे में जानेंगे, फिर किसके बारे में जानेंगे, वैलेंसी के बारे में जानेंगे। सारा चीज क्लियर होगा। वैलेंसी, वैलेंस इलेक्ट्रॉन सारा तो पहले से हम कहते आ रहे हैं, वैलेंसी वैलेंसी क्लियर होगा इस वीडियो में। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि साइज किसका बड़ा और किसका छोटा होगा। किसी का साइज बड़ा भी हो सकता है और किसी का साइज छोटा भी हो सकता है, तो किसका बड़ा है और किसका छोटा है वो भी हम पता करेंगे। फिर देखेंगे मेटल और नॉन मेटल का कैरेक्टर, कौन मेटालिक कैरेक्टर शो कर रहा है, कौन नॉन मेटालिक कैरेक्टर शो कर रहा है। उसके बाद देखेंगे केमिकल रिएक्टिविटी, यानी इन सब का रिएक्शन करने का तरीका क्या है, कौन जल्दी रिएक्शन करेगा, कौन धीरे-धीरे रिएक्शन करेगा। उसके बाद हम लोग देखेंगे नेचर ऑफ ऑक्साइड, यानी इनको अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराया जाए, यानी ऑक्सीजन के साथ जोड़ दिया जाए तो ये लोग क्या बिहेव करेंगे। तो सबसे पहला हमारा पॉइंट है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। और बच्चा लोग जल्दी से बताओ वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है। जो आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन होता है किसी भी एटम का, क्या होता है, the outer most electron of an atom is called valence electron. यानी जो भी लास्ट ऑर्बिट में या मतलब सेल में इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होगा वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होगा। और वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालेंगे कैसे? वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालने का तरीका है हमारा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। सबको आता होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, नहीं आता है नीचे लिंक में है वीडियो, जाके देख लो, और जिसको जिसको आता है कंटिन्यू करो। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करेंगे तो क्या होगा, इसका टू एट वन होगा, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर कितना है, इलेवन है, ट्वेल्व है, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, तो टू एट वन होगा। इसका कितना होगा, मैग्नीशियम का टू एट टू, एल्युमिनियम का टू एट थ्री, इसका टू एट फोर, इसका टू एट फाइव, सल्फर का टू एट सिक्स, क्लोरीन का टू यहाँ पे सी लिख दिए, टू एट सेवन, और आर्गन का कितना होगा, टू एट और एट। यही हमारा क्या होगा, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा। जिस गधे को इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन नहीं आया है, मुर्गा बन के बैठे रहो, नहीं तो बहुत मार खाओगे सर। बहुत आसान सा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, तुम लोग को आना चाहिए, ये बताएंगे हम नहीं, नीचे है वीडियो जाके देख लो वहां से। अब हम पढ़ेंगे वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बारे में। तो देखो सामने क्लियर है, इसके लास्ट में कितना है सोडियम के, वन है, मैग्नीशियम में कितना है, टू है, एल्युमिनियम में तीन है, सिलिकॉन में चार है, फास्फोरस में पाँच है, सल्फर में छः है, क्लोरीन में सात है, आर्गन में आठ है। यही तो हमारा है लास्ट ऑर्बिट में इलेक्ट्रॉन का जो है नंबरिंग वन टू थ्री फोर five six seven और एट। अब अगर तुम देखोगे ध्यान से, ये हो गया लेफ्ट साइड और ये हो गया राइट साइड, तो एक चीज दिखाई देगा, अगर हम लेफ्ट टू राइट अगर पीरियड में मूव कर रहे हैं, कहाँ मूव कर रहे हैं, लेफ्ट से राइट की तरफ अगर पीरियड में मूव कर रहे हैं, तो एक चीज देखने को मिल रहा है कि जो नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो इंक्रीज कर रहा है। पहले एक है, फिर दो है, फिर तीन है, फिर चार है, फिर पाँच है, फिर आठ है। तो ऐसा हम कह सकते हैं कि जब हम मूव करेंगे पीरियड में लेफ्ट टू राइट, कहां से कहां, पीरियड में अगर हम लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे तो हम देखेंगे number of valence electron increase कर रहा है। बात है कि नहीं है? बिल्कुल बात सही है सर, दिखाई भी दे रहा है। तो पहला पॉइंट हुआ हमारा वैलेंस इलेक्ट्रॉन के बारे में कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन इंक्रीज करता है लेफ्ट टू राइट, यानी लेफ्ट से राइट जाने पे वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है, इंक्रीज करता है। ये हमारा जो पहला पॉइंट है और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको जल्दी से लिख लो। इसी से वैलेंसी भी निकलेगा, किससे, इसी से वैलेंसी निकलेगा। वैलेंसी क्या कहता है, वैलेंसी क्या होता है, क्या कहता नहीं है, क्या होता है। तो एक लाइन तुम लोग रटा रटाया बोलोगे, combining capacity of an atom, यानी एटम का जो कंबाइनिंग कैपेसिटी होता है उसी को हम बोलते हैं वैलेंसी। वैलेंसी एक अपने आप में कॉन्सेप्ट है जिसको फिर अगर कभी मौका मिला तो डिटेल में पढ़ने की कोशिश करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक चीज याद रखना कि सारे लोग स्टेबल होना चाहते हैं, जैसे तुम लोग भी हो। क्या चाहिए तुम लोग को, पढ़ाई लिखाई कर रहे हो, नौकरी और लड़की। नौकरी मिल भी गया और लड़की नहीं मिली तो स्टेबिलिटी नहीं आएगा, लड़की तो चाहिए ही। वैसे ही इस एटम को क्या चाहिए, ये वाला चाहिए, यहाँ पे जाके स्टेबल होगा, यानी ऐसा कॉन्फ़िगरेशन चाहिए, यानी लास्ट में 8 हो। लेकिन देखो यहाँ पे किसी के लास्ट में 8 है नहीं है, तो ये कुछ उपाय करता है सर, या तो इलेक्ट्रॉन को देता है या लेता है। तो देगा और लेगा, यानी कोई भी जितना इलेक्ट्रॉन दिया वो उसका वैलेंसी होगा, या कोई भी कितना इलेक्ट्रॉन लिया, जितना इलेक्ट्रॉन लिया अपने आप को स्टेबल करने के लिए, लास्ट में 8 लाने के लिए, वही उसका वैलेंसी होगा। यानी लूज और गेन जितना इलेक्ट्रॉन करेगा, इलेक्ट्रॉन का करेगा, वही होता है वैलेंसी। अब तुमको, तुम्हारे दिमाग में आ रहा है कि गेन का मतलब तो समझ में आता है कि ले लिया और 8 पे चला गया, लेकिन लूज करने वाला कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आया कि लूज करके कैसे कोई स्टेबल हो सकता है। जैसे कोई ले के अगर स्टेबल हो रहा है ना, तो कोई दे के भी स्टेबल होगा, क्योंकि जब तक कोई देगा नहीं और उसको स्टेबिलिटी मिलेगा नहीं, तब तक कोई ले के स्टेबल नहीं हो सकता है। तो देना तो पड़ेगा स्टेबिलिटी के लिए। अब देखो क्या होगा, सोडियम की बात करें हम, तो ये इसके लास्ट ऑर्बिट में कितना इलेक्ट्रॉन है, एक। अगर ये एक इलेक्ट्रॉन निकाल दे तो 2 और 8 का कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा? बिल्कुल हो जाएगा सर। लास्ट ऑर्बिट में 8 आ जाएगा, 1 तो निकाल दिया, तो देखो स्टेबल होगा कि नहीं होगा, तो ये दे के स्टेबल होगा। अब बात आता है कि कितना इलेक्ट्रॉन कोई दे सकता है, तो मैक्सिमम 3 इलेक्ट्रॉन दे सकता है, 3 से ज़्यादा कोई इलेक्ट्रॉन नहीं देगा। तो मैक्सिमम कोई भी एटम 3 इलेक्ट्रॉन दे सकता है। और लेने वाला भी कितना होगा, जब देने वाला 3 दे रहा है तो लेने वाला भी मैक्सिमम 3 ही ले सकता है, उससे ज़्यादा नहीं ले सकता है। तो जो लेगा वो 3 ही लेगा, यानी लूज और गेन मैक्सिमम 3 इलेक्ट्रॉन का हो सकता है, उससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो मैग्नीशियम का देखते हैं भाई क्या होता है। मैग्नीशियम का 2 8 2 है। अब मैग्नीशियम क्या करेगा, इसके लिए 2 है लास्ट में, 8 कब होगा, जब 6 इलेक्ट्रॉन लेगा। क्या 6 इलेक्ट्रॉन ले सकता है? नहीं ले सकता है। 3 इलेक्ट्रॉन लेगा और 3 ले लिया तो 5 तक पहुंचेगा। तो उस कंडीशन में क्या करता है, ये 2 इलेक्ट्रॉन को लूज कर देता है, और जब लूज करता है तो 2 और 8 लास्ट ऑर्बिट में 8 आ जाता है, ये भी क्या होता है, स्टेबल हो जाता है। उसके बाद एल्युमिनियम क्या करेगा, सेम कांड करेगा, इसके लास्ट में 3 है, अब स्टेबल होने के लिए 5 इलेक्ट्रॉन तो लेगा नहीं, क्या करेगा, 3 इलेक्ट्रॉन को निकाल देगा। 3 इलेक्ट्रॉन को निकाला तो 2 और 8, लास्ट में तुम्हारा 8 आ गया, तो ये भी हो गया स्टेबल। अब ये आता है 4। सर बताइए अब 4 वाला क्या करेगा, 4 वाले में तो हम लोग फंस गए। बिल्कुल नहीं फंसे हो, क्या हुआ है, बिल्कुल नहीं फंसे हो। इस 4 वाले को ये ना 4 ले सकता है ना ही दे सकता है, तो क्या करेगा 4, 4 जो है शेयरिंग करता है।
बोलता है तुम भी अपना लेके आओ, हम भी अपना लेके आते हैं, दोनों लोग एक जगह रखेंगे और यूज़ करेंगे, फिर तुम अपने घर जाना, हम अपने घर जाएंगे। अगर ज़्यादा दिक्कत होना स्टार्ट हो जाए तो, नहीं तो जब तक मतलब अच्छा है, मज़ा आ रहा है, तब तक साथ में रहेंगे। तुमको दिक्कत हो रहा है तुम जाओ घर पे, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या करेगा, ये चार अलग अलग या एक से दो से, मतलब जिससे भी होगा, इलेक्ट्रॉन को शेयर करेगा। जैसे दो बच्चे हैं, कोई क्या किया, पराठा और भुजिया लेके आया, कोई पराठा ऑमलेट लेके आया, दोनों शेयरिंग करके खा लिया। क्या हुआ, वो थोड़ा सा ऑमलेट इसको दे दिया और ये थोड़ा सा भुजिया उसको दे दिया। अब दोनों के पास क्या है, पराठा भुजिया ऑमलेट है, तो इसको बोलते हैं शेयरिंग। तो वैसे ही शेयर करेगा। इसके बारे में डिटेल में हम लोग जो है इसको हम carbon and carbon and its compound में पढ़ेंगे। पूरा का पूरा जो है शेयरिंग पे बेस्ड पूरा चैप्टर है, उसमें हम लोग देखेंगे कि शेयरिंग का क्या कॉन्सेप्ट है। फिलहाल समझो कि ये क्या करेगा, शेयरिंग करके चार इलेक्ट्रॉन के साथ क्या करेगा, शेयरिंग करेगा, मतलब किसी किसी से लेगा। यहाँ पे कंप्लीट ट्रांसफर होता है, ये सब दे देता है फिर लेता नहीं है, लेकिन यहाँ पे शेयरिंग होता है, दोनों एक पास लाके रखता है। अब आता है फॉस्फोरस की बात। फॉस्फोरस क्या करेगा, इसके में तो पांच है लास्ट में। अब ये क्या करेगा, ये जो है इलेक्ट्रॉन निकालेगा नहीं, क्योंकि पांच इलेक्ट्रॉन निकाल नहीं सकता है। ये क्या करेगा, तीन इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तीन इलेक्ट्रॉन जैसे लिया तो क्या हो जाएगा, इसके मतलब लास्ट में जो है आठ हो जाएगा, तो ये तीन इलेक्ट्रॉन ले लेगा। ये क्या करेगा, दो लेगा, और ये क्या करेगा, एक लेगा। तो समझ गए ना कि कोई भी लेके और दे के अपने आप को स्टेबल करता है। तो जो जितना ले रहा है वो उसका वैलेंसी हो गया, या जो जितना दे रहा है वो उसका वैलेंसी हो गया। तो देखो इसको थोड़ा सा हम फ्रेश करते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन लिख लिया ना, अब वैलेंसी के बारे में देखो, जल्दी से बताओ सब, अगर वैलेंसी होगा तो सोडियम का वैलेंसी कितना होगा, ये एक इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो वन होगा, मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा तो दो होगा, एल्युमिनियम तीन इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा तो तीन होगा, ये शेयरिंग करेगा चार, ये क्या करेगा, ये तीन इलेक्ट्रॉन लेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा, ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन लेगा, और ये तो क्या है, ये पहले से स्टेबल है, इसको लेने देने की ज़रूरत नहीं है। तो इसको हम क्या करते हैं, काट देते हैं, यहाँ पे जीरो लिख सकते हो, ये कुछ नहीं करेगा। अब वैलेंसी का जो बात आता है इसमें देखो, अब यहाँ पे प्लस और माइनस होता है, वैलेंसी प्लस और माइनस होता है। जो इलेक्ट्रॉन को देता है उस पर प्लस होता है और जो लेता है वो माइनस होता है। तो वन टू थ्री ये सब प्लस होगा, थ्री टू वन ये सब ले रहा है तो माइनस होगा, ठीक है। बाद में इसको देखेंगे, फिलहाल इतना समझ लेना कि ये प्लस में है, ये माइनस में है, जो ले रहा है माइनस में, जो दे रहा है प्लस में, पॉजिटिव।
अब यहां पे तुम लेफ्ट टू राइट जाओ, यानी लेफ्ट से हम क्या करते हैं, राइट में पहुंचे, और राइट में पहुंचे तो हम देख रहे हैं कि वैलेंसी पहले इंक्रीज हो रहा है, वन टू फोर इंक्रीज हुआ, हुआ कि नहीं हुआ? यस सर, इंक्रीज हुआ। उसके बाद क्या हो रहा है, यहां से डिक्रीज हो जा रहा है, वन टू थ्री फोर, फोर तक तो इंक्रीज हुआ, फोर के बाद थ्री टू वन और जीरो, यानी लेफ्ट टू राइट जाने पे, कहां पे जाने पे, लेफ्ट से राइट जाने पे पीरियोडिक टेबल में वैलेंसी फर्स्ट क्या होता है, इंक्रीज होता है, और फिर क्या होता है, देन डिक्रीज। तुम लोग पूरा लैंग्वेज में लिखना, when we move from left to right in a period of a periodic table, valency first increase then decrease. यानी जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे तो वैलेंसी पहले इंक्रीज होगा, फिर वैलेंसी हमारा क्या होगा, डिक्रीज होगा। ठीक है, यहाँ पे इंक्रीज, वैलेंसी इंक्रीज का सिंबल है, फिर क्या हो गया, डिक्रीज, देन वैलेंसी डिक्रीज। तो ये हमारा क्या हुआ, सेकेंड पॉइंट हुआ वैलेंसी के बारे में कि वैलेंसी क्या होगा। अब वैलेंसी के बाद हम लोग देखेंगे एटॉमिक साइज। और बालक सब और बालिका दोनों बताओ कि अगर हम इधर से इधर जाएंगे तो साइज बड़ा होगा कि छोटा होगा? क्या साइज बड़ा होगा कि छोटा होगा? अब देखो हंसो नहीं, तुम्हारे दिमाग में कुछ भी चल रहा है, हम बस इस एलिमेंट के साइज के बारे में बात कर रहे हैं। तुम लोग एकदम जो है कचरा भर लियो अपने दिमाग में, उसका कोई इलाज नहीं है, कुछ भी करो तुम लोग के दिमाग में वही डबल मीनिंग वाला ही बात जाता है। फिर भी कोई नहीं, चलो बच्चा सब हो, ये सब होना भी चाहिए, क्योंकि अभी नहीं करोगे तो कब करोगे। क्या बात सही है कि नहीं है? बिल्कुल सही है सर। तो चलो अब हम देखते हैं एक चीज, तुम लोग को बताए हुए थे कि पीरियड नंबर इक्वल टू क्या होता है, भूल गए सब कि याद है? पीरियड इक्वल टू किसके बराबर होता है? पीरियड होता है सेल नंबर के बराबर, यानी जो जिस पीरियड में है उसमें उतना सेल होगा। अगर कोई थर्ड पीरियड में है तो उसमें तीन सेल होगा, कोई सेकेंड पीरियड में है तो दो सेल होगा, अगर सेवेंथ पीरियड में है तो सेवन सेल होगा। तो हम लोग बात किसकी कर रहे हैं? थर्ड पीरियड की। तो सेल कितना होगा इसमें? सर अभी तो बता दिए तीन होगा, बहुत तेज बन गए हो सब, कोई नहीं। तो इनमें जितने भी एलिमेंट हैं, क्या है, अगर हम यहां से लेके वहां तक किसी भी एलिमेंट की बात करें उसमें तीन ही सेल होगा, ना तीन से ज्यादा ना तीन से कम। अगर किसी को दिक्कत है देख लो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, सब में तीन सेल है, one two three one two three one two three, किसी में फोर सेल नहीं मिलेगा। तो जो भी एलिमेंट होगा उसमें थ्री सेल होगा। और जब सेल बराबर होगा, यानी ना सेल का साइज बड़ा हो रहा है ना छोटा हो रहा है, तब हम लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो एलिमेंट का या एटम अगर बात कर लें, इसका साइज क्या होगा, छोटा होते जाएगा। क्यों सर, क्यों छोटा होते जाएगा? अब देखो क्यों छोटा होते जाएगा, इसका रीजन हम लोग देखते हैं, इसको मिटाते हैं हम। देखो इसका भी और इसका भी, किसी दो को लेके कंपेयर करते हैं। सोडियम को ले लेते हैं, सोडियम हो गया हमारा, इसमें कितना है, तीन सेल है। क्लोरीन है, कितना सेल है, तीन सेल है, ये न्यूक्लियस है बीच का। अब देखो अगर हम इसमें बात करें तो इसमें प्रोटॉन कितना होगा, कितना होगा, एटॉमिक नंबर है इलेवन, तो प्रोटॉन भी होगा इलेवन। जो नहीं जानता एटॉमिक नंबर में के मतलब एटॉमिक नंबर से कैसे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन निकाले, नीचे एटॉमिक नंबर का वीडियो मिलेगा, बहुत शॉर्ट वीडियो है, चालीस सेकंड का वीडियो है, जाके देख लेना। तो देख लो एटॉमिक नंबर इलेवन तो प्रोटॉन इलेवन, इसका एटॉमिक नंबर सेवनटीन तो प्रोटॉन कितना हो जाएगा, सेवनटीन हो जाएगा। अब देखो बाहर रहता है हमारा इलेक्ट्रॉन ऑर्बिट में, ये सब इलेक्ट्रॉन रहता है। अब जैसे जैसे घर एक ही बराबर है और अगर नंबर ऑफ प्रोटॉन अगर हम इंक्रीज करेंगे तो प्रोटॉन पावरफुल होगा, पॉजिटिव चार्ज है, और जैसे जैसे ये पावरफुल होगा निगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन को खींचेगा कि नहीं खींचेगा। ठीक वैसे ही जैसे जैसे ठंड बढ़ेगा तुम भी निगेटिव चार्ज के तरफ जैसे अट्रैक्ट होते जाते हो ना, जितना ठंडी बढ़ता है उतना ही अट्रैक्शन बढ़ता है। वैसे ही यहाँ पे भी काम है कि जैसे जैसे अगर पावरफुल होते जाएगा वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन को खींचता जाएगा कि नहीं खींचता जाएगा। अब घर दोनों का बराबर है, इसमें ग्यारह इलेक्ट्रॉन है, सॉरी ग्यारह प्रोटॉन है, तो ग्यारह प्रोटॉन और इसमें सत्रह प्रोटॉन है, सेवनटीन। अब दोनों में से ताकतवर कौन हुआ? दोनों को अगर हम कंपेयर करें, जाहिर सा बात है ये ताकतवर है, और जब ताकतवर है तो इलेक्ट्रॉन को खींचेगा कि नहीं खींचेगा? इसकी तुलना में तो ज़्यादा ही खींचेगा क्योंकि ये ग्यारह है और ये सत्रह है, तो इसकी तुलना में यहाँ पे जो न्यूक्लियर फोर्सेस है यानी जो प्रोटॉन का फोर्स है वो ज़्यादा लगेगा, मतलब वो बहुत ताकत लगा के इलेक्ट्रॉन को खींचेगा। यहाँ पे वो अट्रैक्शन कम है, यहाँ पे अट्रैक्शन ज़्यादा है क्योंकि घर का साइज सेम है। तो जब हम इधर से इधर जाएंगे, जैसे जैसे प्रोटॉन ताकतवर होते जाएगा इलेक्ट्रॉन को तेजी से खींचते जाएगा, और जैसे जैसे तेजी से खींचेगा साइज छोटा होते जाएगा। क्या होते जाएगा? साइज छोटा होते जाएगा। तो हम बात करते हैं, मैं सोडियम से लेकर क्लोरीन तक की बात करते हैं, इसको हटा देते हैं, इसके बारे में नहीं पढ़ना है।
ठीक है, तो अगर सोडियम से क्लोरीन तक हम जाएं तो साइज छोटा हो जाता है। क्या होता है? साइज छोटा होता है। क्यों छोटा होता है? न्यूक्लियर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के कारण। तो हम क्या करेंगे, जब लेफ्ट से राइट जाएंगे पीरियोडिक टेबल में तो क्या होगा, साइज छोटा होते जाएगा। क्या होते जाएगा बालक सब, साइज जो है डिक्रीज कर जाएगा। तो ये याद रखना। तो अब बात करें कि किसका साइज बड़ा होगा, तो यहाँ पे अगर सोडियम मैग्नीशियम की बात करें तो सोडियम का साइज बड़ा होगा, मैग्नीशियम का छोटा होगा क्योंकि इसके बाद आता है। अगर हम बात करें एल्युमिनियम और सिलिकॉन का, तो एल्युमिनियम का साइज बड़ा होगा क्योंकि इसके बाद आता है सिलिकॉन, तो सिलिकॉन का छोटा होगा क्योंकि उसमें प्रोटॉन का जो है नंबर ज़्यादा है तो खींच के छोटा कर देगा। अगर हम सल्फर और क्लोरीन की बात करें तो सल्फर का साइज बड़ा होगा, क्लोरीन का साइज हमारा क्या होगा, छोटा होगा। तो पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट टू राइट जाने पे साइज क्या होता है, डिक्रीज कर जाता है। ये हमारा जो है थर्ड पॉइंट था। अब यहाँ पे आता है केमिकल रिएक्टिविटी की बात। ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है। केमिकल रिएक्टिविटी, केमिकल रिएक्टिविटी का मतलब होता है कि रिएक्शन कौन करेगा, कैसे, और रिएक्शन में कौन पार्टिसिपेट करता है। तुम लोग पढ़े होगे फर्स्ट जो चैप्टर है केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशन, उसमें बताया गया होगा कि किसी भी रिएक्शन में इलेक्ट्रॉन ही पार्टिसिपेट करता है, तो रिएक्शन इलेक्ट्रॉन पे डिपेंड करता है। जो जितना तेजी से इलेक्ट्रॉन निकालेगा, क्या करेगा, जो जितना तेजी से इलेक्ट्रॉन निकालेगा वो उतना रिएक्टिव होगा। क्या होगा, उतना रिएक्टिव। अब चलो बात करते हैं, इसको मिटा के देखते हैं, थोड़ा सा फ्रेश कर लेते हैं। अब हम बात करेंगे केमिकल रिएक्टिविटी की, कि इनका केमिकल रिएक्टिविटी क्या होगा। तो कॉन्फ़िगरेशन सबको पता है, two eight one, two eight two, two eight three, two eight four, two eight five, two eight six, two eight seven. अब देखो, अगर हम ये तीन तीन एलिमेंट को देखते हैं सबसे पहले, या चार को ही देख लेते हैं, यहां तक देखते हैं, ये चार एलिमेंट को देखते हैं। तो अब देखो, किसी के लिए सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम और सिलिकॉन की बात करते हैं। किसी के लिए एक इलेक्ट्रॉन निकालना मुश्किल है, मुश्किल नहीं आसान, क्या आसान, एवरीथिंग इज इजी मेरा टैगलाइन है व्हाट्सएप का, व्हाट्सएप नहीं फेसबुक पे भी मिल जाएगा, एवरीथिंग इज इजी इज इजी। तो देखो यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन निकालना इजी है कि दो इलेक्ट्रॉन, मैग्नीशियम को दो इलेक्ट्रॉन निकालना इजी है कि एल्युमिनियम को तीन इलेक्ट्रॉन निकालना इजी है कि सिलिकॉन को चार इलेक्ट्रॉन लेना इजी है। क्या इजी है? अगर निकालना हो, अगर तीन ही की बात करें तो कौन तेजी से निकालेगा? जाहिर सा बात है एक इलेक्ट्रॉन जल्दी से निकालेगा, उसके बाद फिर ये निकालेगा, फिर ये निकालेगा। यानी फर्स्ट हमारा होगा सोडियम, सेकेंड पोजीशन गेन करेगा मैग्नीशियम और थर्ड पोजीशन गेन करेगा हमारा एल्युमिनियम, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकालना इजी है। और एक और दूसरे पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखो कि जैसे जैसे हम इधर से इधर बढ़ेंगे, न्यूक्लियस प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन को तेजी से पकड़ेगा, पकड़ के खींचेगा, तभी तो साइज छोटा हो रहा था, यानी इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के बीच में अट्रैक्शन ज्यादा होगा। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे इसकी तुलना में यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन भी निकालना है और न्यूक्लियर फोर्सेस भी ज्यादा लग रहा है। इसकी तुलना में, सोडियम की तुलना में मैग्नीशियम के पास ले, मतलब न्यूक्लियर फोर्स ज़्यादा लग रहा है और उसके साथ दो दो इलेक्ट्रॉन निकालना है। सोचो कितना जो है मतलब तड़पाया हुआ है ये मैग्नीशियम रिएक्शन के लिए। यहाँ पे देखो, यहाँ पे तीन निकालना है और सिर्फ तीन निकालना ही नहीं है एल्युमिनियम को, यहाँ पे न्यूक्लियर चार्जेस भी बढ़ा है और तेजी से इलेक्ट्रॉन को खींच रहा है, बोल रहा है नहीं हम तो नहीं जाने देंगे, और एल्युमिनियम कह रहा है छोड़ नहीं तो हम स्टेबल नहीं हो पाएंगे। यहाँ पे पूरा एकदम झगड़ा यहाँ पे चल रहा है। तो यहाँ पे इसको इजी है, फिर सेकंड पोजीशन ये, फिर थर्ड पोजीशन ये, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेगा, ये तो लेगा, ये तो देगा नहीं क्योंकि शेयरिंग करता है, तो शेयरिंग करेगा तो चार इलेक्ट्रॉन लेना, क्या चार इलेक्ट्रॉन लेना बहुत मुश्किल का काम होता है, ऐसे चार इलेक्ट्रॉन जल्दी आसानी से नहीं मिलता है। तो इसका पोजीशन हम फोर्थ रखते हैं। यहां तक इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो फर्स्ट सेकेंड थर्ड पोजीशन, यहां पे क्या कर, चार इलेक्ट्रॉन लेना है तो चार इलेक्ट्रॉन लेना है तो फोर्थ पोजीशन रख देते हैं क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन जल्दी से मिलेगा नहीं। अब यहां पे क्या होगा, यहां पे लेगा, ये दे रहा था, अब यहां से लेने वाला काम स्टार्ट हुआ है, अ, सिलिकॉन से। तो ये फॉस्फोरस जो है ये तीन इलेक्ट्रॉन लेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा, ये एक इलेक्ट्रॉन लेके स्टेबल होगा। अब इन तीनों में से, इन तीनों को अगर हम देखें, ये लेने वाले हैं तो किसको फर्स्ट पोजीशन दोगे? एक इलेक्ट्रॉन लेना इजी है कि दो इलेक्ट्रॉन कि तीन इलेक्ट्रॉन? जाहिर सी बात है एक इलेक्ट्रॉन लेना इजी है तो इसका पोजीशन फर्स्ट कर दिए, उसके बाद दो इलेक्ट्रॉन वाला, फिर तीन इलेक्ट्रॉन वाला। तो ये हमारा कुछ पोजीशनिंग हो गया, ये मतलब 11 टू 17 यानी सोडियम से क्लोरीन का। अब देखो रिएक्शन अगर देखा जाए तो क्या होगा, पहले रिएक्टिविटी डिक्रीज कर रहा है। क्या हो रहा है? यहां तक डिक्रीज। डिक्रीज मतलब तेज, स्लो, स्लो, सबसे स्लो, यानी रिएक्शन करने का क्षमता, रिएक्शन करने की कैपेसिटी अगर पोजीशन वाइज देखा जाए तो यहां तक डिक्रीज हो गया। क्या हो गया? डिक्रीज हो गया केमिकल रिएक्टिविटी, यानी डिक्रीज हो रहा है। लेकिन यहां पे आने के बाद कहानी में चेंज आता है, क्लाइमेक्स में चेंज आता है। और क्या होता है? अब थ्री टू वन, अब यहां से रिएक्टिविटी इंक्रीज हो रहा है कि नहीं हो रहा है? केमिकल रिएक्टिविटी इंक्रीज हो रहा है, मतलब कम रिएक्शन करेगा, फिर उससे तेज रिएक्शन करेगा, फिर तेज रिएक्शन करेगा। बात समझ में आया? यहां से यहां तक डिक्रीज कर रहा है, लेकिन यहां से यहां तक इंक्रीज कर रहा है। Third position, second position, third position, ऐसे भी दे सकते हो, fourth, third, second and first, यानी कहीं ना कहीं यहां से इंक्रीज कर गया रिएक्टिविटी। तो हम क्या कहेंगे? हम ये कहेंगे कि अगर left to right periodic table में जाएंगे, क्या होगा? Left to right periodic table में जाएंगे तो केमिकल रिएक्टिविटी पहले डिक्रीज करेगा, पहले सबसे तेज करेगा, फिर धीरे धीरे धीरे, यानी डिक्रीज करेगा। फिर क्या होगा? फिर इंक्रीज होगा, फोर से third position, second position, one, क्योंकि यहाँ पे चार इलेक्ट्रॉन लेना है, यहाँ पे तीन लेना है, यहाँ पे दो लेना है, यहाँ पे एक लेना है। तो यहां से सिलिकॉन के बाद अचानक से रिएक्टिविटी क्या हो जाएगा हमारा? इंक्रीज करेगा। तो first decrease, then chemical reactivity increase, जब हम left to right periodic table में जाएंगे। अब यहां पे एक टर्म आता है electropositive element and electronegative element. क्या टर्म आता है? इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, और दूसरा आता है इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट। ठीक है, तो जो इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट होता है, क्या होता है? कहां पे इसको मिटाते हैं, और दूसरा आता है इलेक्ट्रोपॉजिटिव मतलब निगेटिव एलिमेंट। इलेक्ट्रोपॉजिटिव मतलब क्या होता है? जो इलेक्ट्रॉन को लूज करता है यानी डोनेट करता है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट, और जो इलेक्ट्रॉन को गेन करता है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। तो अब ध्यान से देखो कौन होगा पॉजिटिव और कौन होगा नेगेटिव।
सब लोग कर लिए होंगे। देखो ये तीनों सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं? बिल्कुल सर कर रहे हैं। तो जब ये इलेक्ट्रॉन को लूज करेंगे तो लूज करने वाले को या डोनेट करने वाले को हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट। ये होते हैं डोनर होते हैं। और यहां पे देखो फास्फोरस, सल्फर और क्लोरीन ये इलेक्ट्रॉन को रिसीव कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो जो गेन करते हैं, गेन करते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। तो ये तीनों हो गया इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट और इधर हो गया इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट। याद रखना ये बहुत टर्म बार बार रिपीट करता है कि इलेक्ट्रोपॉजिटिव एलिमेंट क्या होता है और इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट क्या होता है। तो इसके बाद हमारा दो टॉपिक बचा हुआ है। और देखो पैर फैला के सोने का काम मत करो, ठंडा है, समझ रहा है, मन भटक रहा है, ज़रूरत है तुमको, लेकिन अभी सबसे ज़रूरी ये है क्योंकि वो ज़रूरत कभी भी पूरा हो सकता है लेकिन ये कभी भी नहीं हो सकता। एक बार टाइम चला गया तो फिर पढ़ाई लिखाई नहीं होता है, फिर क्या होगा, फिर आराम होगा। तो देखो इसको जल्दी से नोट करो, क्या होता है इलेक्ट्रोपॉजिटिव और इलेक्ट्रोनिगेटिव। अब हमारे पास केमिकल रिएक्टिविटी का तो कहानी खत्म हो गया। अब हम बात करेंगे metallic character and non metallic character, कि क्या मेटालिक कैरेक्टर है और क्या नॉन मेटालिक कैरेक्टर है। तो देखो अगर हम बात करें इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोपॉजिटिव और इलेक्ट्रोनिगेटिव एलिमेंट के बेसिस पे ही, तो हम लोग मेटल किसको बोलते हैं? जो इलेक्ट्रॉन को देता है उसको मेटल बोलते हैं, यानी जो इलेक्ट्रॉन को लूज करता है उसको हम मेटल बोलते हैं, और जो इलेक्ट्रॉन को रिसीव करता है उसको नॉन मेटल बोलते हैं। यही ना बोलते हैं कि कुछ और बोलते हैं, यही बोलते हैं। तो देखो अब सब लोग सोच रहे हैं कि इतना स्लो क्यों हो गए। स्लो इसलिए हो गए क्योंकि <laughs> थोड़ा सा खांसी है और गले में दर्द हो रहा है, इसीलिए थोड़ा सा रुक रुक के बोल रहे हैं हम, तुम लोग काम चलाओ। तो देखो इन तीनों में ही सोडियम, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम, ये तीनों का तीनों डोनर ग्रुप है कि नहीं है, इलेक्ट्रॉन को डोनेट करता है, तो ये हो गया हमारा मेटल, ठीक है। और यहां से यहां तक, कहां से कहां तक, यहां से यहां तक ये गेन करता है इलेक्ट्रॉन को, तो इसको क्या बोलेंगे, नॉन मेटल तो बीच वाले को क्या बोले? तो बीच वाले को वही बोलते हैं जो बीच वाले को बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ये हो गया मेटल, नॉन मेटल, और बीच वाले क्या होगा? दोनों का कैरेक्टर होगा, मेटल का भी होगा, नॉन मेटल का भी होगा। तो इसको हम बोलेंगे मेटलॉइड। क्या बोलेंगे? मेटलॉइड। तो मेटल इधर हो गया, नॉन मेटल इधर हो गया, ये हो गया मेटलॉइड, या सेमी मेटल भी बोल सकते हो। क्या बोल सकते हो? सेमी मेटल, जो मर्जी तुम बोल दो, ठीक है। तो इसको हम रखते हैं मेटलॉइड ही रखते हैं। अब देखो ये सब डोनेट करता है तो मेटल, वो नॉन मेटल। अब देखो वही काम हम लोग फिर से चलते हैं लेफ्ट टू राइट, लेफ्ट। अब क्यों लेफ्ट टू राइट ही जाएंगे, राइट टू लेफ्ट भी तो आ सकते हैं, बिल्कुल आ सकते हैं, कहानी वही रहेगा, बस थोड़ा सा घुमा देना, ठीक है। लेकिन हम लोग पढ़ते हैं इधर से इधर, कोई भी उधर से इधर नहीं पढ़ता, इसीलिए हम लेफ्ट टू राइट ही जा रहे हैं। तुम कोई भी नहीं पढ़ता chlorine, sulphur, phosphorus, silicon, aluminium, magnesium, sodium पढ़ते हो क्या ऐसा? नहीं, ऐसे जाते हो। सोडियम मैग्नीशियम अच्छा लगता है पढ़ने में, ऐसे उल्टा थोड़ी हम पढ़ेंगे। तो देखो अगर हम बात करें तो यहां से यहां तक मेटल का कैरेक्टर खत्म हो गया कि नहीं? हम चलते गए पहले सोडियम पे, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्युमिनियम पे पहुंचे। अब एल्युमिनियम के आगे देख रहे हैं जहां मेटल ही नहीं है, तो बोलेंगे ना कि ये जो पॉइंट है एल्युमिनियम, यहां पे मेटल खत्म हो गया, ठीक है। यानी यहां से यहां तक चले, मेटालिक कैरेक्टर क्या हो गया? मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज कर रहा है। यहां पे मेटल मिलेगा, यहां पे मेटल मिलेगा, यहां पे मेटल, इसके आगे नहीं मिलेगा, तो बोलेंगे ना मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज कर रहा है। उसके बाद ये तो हो गया हमारा मेटलॉइड। अब यहां से यहां तक क्या होगा? अब सिलिकॉन पे पहुंचे, अब आगे बढ़ेंगे तो फॉस्फोरस नॉन मेटल, फिर sulphur non metal, chlorine non metal. तो क्या बोलेंगे? नॉन मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज हो रहा है। बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते हैं? बिल्कुल बोल सकते हैं। अब हम इधर से इधर पढ़ेंगे तो क्या होगा? मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज, यानी यहाँ पे मेटल मिलना बंद, अब यहाँ से नॉन मेटल मिलेगा तो नॉन मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज। तो जब हम पीरियड में लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज होता है और नॉन मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है? इंक्रीज होता है। क्या होता है? नॉन मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है। अब लास्ट पॉइंट है, वो हम नहीं भी बताए तो तुम लोग पढ़ के समझ जाओगे। नेचर ऑफ ऑक्साइड है कि इनको अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करा देंगे तो क्या होगा? होगा क्या? ये जो है, ये यहां से यहां तक क्या होता है? तुम्हारा मेटल होता है, होता है कि नहीं होता है? और इधर नॉन मेटल होता है। तो मेटल को अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराओगे तो क्या होगा? मेटल के साथ अगर, मेटल का अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराओगे <coughs> मेटल ऑक्साइड क्या होता है? मेटल ऑक्साइड होता है बेसिक, और नॉन मेटल ऑक्साइड होता है एसिडिक, यही ना होता है। तो देखो ये तीनों, ये क्या है, मेटल है कि नहीं है, उसमें हम देखेंगे सोडियम और मैग्नीशियम को देखेंगे। मेटल है तो इनका अगर ऑक्साइड होगा तो कैसा होगा, बेसिक होगा। इसको रुको मिटाते हैं, ये नोट कर लो, मेटल का ऑक्साइड बेसिक होता है, नॉन मेटल का एसिडिक होता है। अब हम बात करेंगे सोडियम और मैग्नीशियम की, तो इसका ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराएंगे तो क्या होगा, बेस बनाएगा कि नहीं होगा, बेसिक होगा। और इधर नॉन मेटल है, इसको अगर ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन कराएंगे तो एसिडिक होगा कि नहीं होगा, बिल्कुल होगा। तो सर ये एल्युमिनियम भी तो मेटल है, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, ये एल्युमिनियम और सिलिकॉन ये एम्फोटेरिक शो करेंगे, ये क्या होगा, एसिडिक, ये होगा एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक का मतलब ये होता है ना कि ये मेटल और नॉन मेटल दोनों का ही ऑक्साइड बना सकते हैं। अब सिलिकॉन मतलब ये एल्युमिनियम क्यों वैसा करता है, ये हम लोग हायर क्लासेस में पढ़ेंगे। फिलहाल इतना समझ लो कि एल्युमिनियम और सिलिकॉन एम्फोटेरिक बनाता है, यानी मेटालिक ऑक्साइड भी बना सकता है, नॉन मेटालिक ऑक्साइड भी बना सकता है। तो इधर यहाँ पे तो क्लियर है ना, सोडियम और मैग्नीशियम ऐसे मतलब मेटल है तो बेस बनाएंगे, phosphorus sulphur chlorine non metal है तो एसिड बनाएंगे, सिलिकॉन और एल्युमिनियम तुम्हारा जो है एम्फोटेरिक ऑक्साइड बनाएंगे। तो एक पॉइंट छूट गया था, <coughs> वो हम लोगों का था हाईली रिएक्टिव। अगर कोई मेटल है तो उसमें कौन हाईली रिएक्टिव होगा, और अगर नॉन मेटल है तो उसमें कौन हाईली रिएक्टिव होगा, क्योंकि इस हाईली रिएक्टिव से ही हाईली एसिडिक और हाईली बेसिक का जो है कॉन्सेप्ट है। क्योंकि जब तक हम लोग रिएक्टिविटी नहीं जानेंगे तब तक कौन हाईली एसिडिक होगा कौन हाईली बेसिक होगा ये नहीं समझ पाएंगे। क्योंकि कोई भी अगर दो मेटल तुमको दे दिया जाए और पूछा जाए कि इसमें हाईली मतलब बेसिक कौन है, तो क्या करोगे, देखोगे कौन तेजी से रिएक्शन कर रहा है। जो सबसे तेजी से रिएक्शन किया वो हाईली बेसिक, और जो धीरे से किया वो लोएस्ट बेसिक होगा। और अगर नॉन मेटल की बात करें, पूछे कि कौन जो है सबसे हाईली मतलब एसिडिक है नॉन मेटल में, तो क्या करोगे, दो नॉन मेटल है, देखोगे कौन तेजी से रिएक्शन किया वो हाईली एसिडिक नेचर शो करेगा, जो धीरे से मतलब रिएक्शन किया वो लोएस्ट एसिडिक नेचर शो करेगा। तो अब देखो जो रिएक्टिविटी होता है वो इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर पे बेसिस हो मतलब डिपेंड करता है कि अगर एक इलेक्ट्रॉन निकालना हो, दो इलेक्ट्रॉन निकालना हो, तीन इलेक्ट्रॉन निकालना हो, तो अगर मेटल है इधर तो किसको आसानी होगा? सोडियम को आसानी होगा क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकालना है, एक इलेक्ट्रॉन निकालना इजी है। तो इधर अगर मेटल वाले में ग्रुप में बात करें तो ये सोडियम हमारा जो है हाईली रिएक्टिव होगा क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकालना है। बाकी क्या होगा? बाकी भी मतलब रिएक्टिव होगा लेकिन इसकी तुलना में धीरे धीरे कम कम होगा। और अगर इधर नॉन मेटल की बात करें फोर, फाइव, सिक्स और सेवन, तो किसको, इसको तीन इलेक्ट्रॉन लेना इजी है कि दो इलेक्ट्रॉन की एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन लेना इजी है। तो इधर से क्लोरीन जो है हाईली रिएक्टिव होगा नॉन मेटल में। क्या होगा? क्लोरीन हाईली रिएक्टिव होगा। यानी अगर हम बात करें तो इस एंड पे मतलब लेफ्ट साइड में सोडियम हाईली रिएक्टिव होगा क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन निकालना है इस पूरे पीरियड में, मेटल की अगर बात करें तो। और अगर एंड पे बात करें, राइट एंड पे, ठीक है, तो हमारा क्लोरीन हाईली रिएक्टिव होगा क्योंकि इसको एक इलेक्ट्रॉन लेना है। तो ये सब हाईली रिएक्टिव होते हैं। बाकी वाले जो है अपना कंपेयर कर लेना कि कौन कैसा रिएक्टिव है इलेक्ट्रॉन के बेसिस पे है। अब यहाँ से कंसेप्ट आया है कि हाईली बेसिक मेटल में कौन होगा और हाईली एसिडिक नॉन मेटल में कौन होगा। तो अभी बताए हैं, जो तेजी से रिएक्शन करे वो हाईली एसिडिक, जो तेजी से रिएक्शन करे वो हाईली बेसिक, मेटल और नॉन मेटल में। तो अगर हम इधर बात करें इन दोनों सोडियम और मैग्नीशियम में हाईली बेसिक कौन है, तो हाईली बेसिक हमारा होगा ये सोडियम हाईली बेसिक, क्योंकि इन दोनों में सोडियम तेजी से इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, इसीलिए हाईली रिएक्टिव है, और हाईली रिएक्टिव है तो हाईली बेसिक होगा। और इधर नॉन मेटल वाले ग्रुप में बात करें तो क्लोरीन हमारा हाईली रिएक्टिव है क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन ही लेना है बेचारे को, और एक इलेक्ट्रॉन लेना है तो ये हाईली रिएक्टिव है, तो ये हाईली क्या होगा, एसिडिक होगा। तो ये हमारा जो है कॉन्सेप्ट था आज का, किसका, इसको नोट कर लो कि अगर लेफ्ट टू राइट जाएंगे तो बेसिक नेचर तुम्हारा क्या होगा, डिक्रीज करेगा, और एसिडिक नेचर तुम्हारा क्या होगा, इंक्रीज करेगा। और इसमें इधर सोडियम हमारा हाईली बेसिक होगा और इधर क्लोरीन हमारा हाईली एसिडिक होगा। सोडियम हमारा हाईली रिएक्टिव होगा और इधर से क्लोरीन हमारा हाईली रिएक्टिव होगा। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे लिख दे भी लेते हैं। लेफ्ट टू राइट जाएंगे पीरियोडिक टेबल में तो बेसिक नेचर क्या होगा, डिक्रीज होगा और एसिडिक नेचर इंक्रीज होगा, क्योंकि देखो यहां तक गए मैग्नीशियम तक बेसिक खत्म, यहां से एम्फोटेरिक स्टार्ट हुआ, उसके बाद एसिडिक स्टार्ट होना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो left to right basic nature decrease और एसिडिक नेचर इंक्रीज। तो यही हमारा एक छोटा सा क्या था, कॉन्सेप्ट था कैरेक्टर ऑफ पीरियड के बारे में। अगला जो लेक्चर आएगा वो ग्रुप के बारे में होगा और बहुत ही मज़ेदार लेक्चर होगा और इस चैप्टर का लास्ट लेक्चर होगा। तो ऐसे ही बने रहिए, पढ़ाई लिखाई करते रहिए और फिल द नॉलेज।